राधे राधे, मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, आज संक्रांति के दिन मैं आपके लिए लाई हूँ धर्मराज की कथा। बंधुओं, संक्रांति के दिन सभी मनुष्य को धर्मराज की कथा जरूर सुननी चाहिए। जो मनुष्य भी संक्रांति के दिन धर्मराज की कथा को सुनते हैं या पढ़ते हैं, वे सभी दुखों से मुक्त हो जाते हैं। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, वीडियो को पूरी सुने। सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय धर्मराज की जरूर लिखें। बोलो धर्मराज की जय। पूर्व काल की बात है, राजा बभ्रुवाहन महोदयपुर में राज्य करता था। वह राजा बड़ा धर्मात्मा, दयालु तथा गौ, ब्राह्मण और अतिथियों का पूजक था। उसके राज्य में हरिदास नाम वाला महाविद्वान श्रेष्ठ ब्राह्मण था। उसकी पत्नी भी बहुत सुशील और धर्मवती थी, जिसका नाम गुणवती था। हरिदास विष्णु सेवक तथा तपस्वी था। तदनुसार उसकी पत्नी भी भगवान की भगत और पतिव्रता थी। उसने प्राय सभी प्रसिद्ध देवताओं के व्रत किए, परंतु धर्मराज की यानी धर्मराज नाम से प्रभु की सेवा कभी नहीं की। वह गणेश जी के, चंद्रमा के, हर तालिका आदि देवियों के, राम जन्म, जन्माष्टमी, शिवरात्रि आदि सभी के व्रत किया करती थी। बड़ी श्रद्धा से सारी एकादशियों का व्रत करती हुई यथाशक्ति दान भी देती रहती थी। अतिथि सेवा से कभी भी मुख नहीं हुई थी। इस प्रकार धर्म परायण यह वृद्ध अवस्था में मृत्यु को प्राप्त हो गई। तो धर्म आचरण के प्रभाव से यमदूत उसे आदर पूर्वक धर्मराज के पूर्व में ले गए। दक्षिण दिशा में पृथ्वी से कुछ ऊपर अंतरिक्ष में धर्मराज का बड़ा भारी नगर है, जो कि पापी लोगों को भयदायक है।
धर्मराज का पुर एक हजार योजन का है। वह चौकोर तथा उसके चार द्वार हैं। वह नाना प्रकार के रत्नों से शोभायमान है। उसमें कई मनुष्यों में जो पुण्य भोगने को गए हैं, निवास कर रहे हैं। स्थान स्थान पर गीत सुनाई दे रहे हैं और बाजे बज रहे हैं। उस नगर के सात कोट हैं, उसके बीच में महासुंदर धर्मराज जी का मंदिर है। वह रत्नों का बना हुआ है और अग्नि, बिजली, बाल सूर्य के समान चमक रहा है। उसके दरवाजों की पेड़ियां स्फटिक मणि की हैं और हीरे की कनियों से आंगन चमक रहा है। उसके मध्य में अनुपम सुंदर सिंहासन पर धर्मराज भगवान विराजमान है। उसके पास चित्रगुप्त जी का स्थान है, जो मृत प्राणियों के पाप पुण्य का लेखा भगवान धर्मराज को सुनाया करते हैं। यमराज के दूत गुणवती को वहां ले गए। उसको देखकर वह भयभीत होकर कांपने लगी और नीचे मुख किए खड़ी हो गई। चित्रगुप्त जी ने उसके पूर्व जन्म किए हुए पाप पुण्य का लेखा जोखा पढ़कर सुनाया। धर्मराज जी उस गुणवती की हरिहर आदि सब देवों में तथा अपने यति में भक्ति देखकर प्रसन्न हुए, पर कुछ उदासी भी उनके मुखमंडल पर झलकती हुई गुणवती को दिखाई दी। धर्मराज जी को उदास देखकर गुणवती ने निवेदन किया, हे प्रभु, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैंने कोई दुष्कृत्य नहीं किया, फिर भी आप उदास क्यों हैं? इसका कारण बतलाइए। धर्मराज जी ने कहा, हे देवी, तुमने व्रत आदि से सब देवों को संतुष्ट किया है, परंतु मेरे नाम से तुमने कुछ भी दान पुण्य नहीं किया। यह सुनकर गुणवती ने कहा, हे भगवान, मेरा अपराध क्षमा करें, मैं आपकी उपासना नहीं जानती थी। अब आप ही कृपा करके उपाय बताइए जिससे मनुष्य आपके प्रीति पात्र बन सके। यदि मैं आपके भक्ति मार्ग को आपके मुख से श्रवण कर वापस मृत्यु लोक में जा सकूं तो आपको संतुष्ट करने का उपाय करूंगी। धर्मराज ने कहा, सूर्य भगवान के उत्तरायण में जाते ही जो महापुण्यवती मकर संक्रांति आती है, उस दिन से मेरी पूजा शुरू करनी चाहिए। इस प्रकार साल भर मेरी कथा सुने और पूजा करे, इसमें कभी नागा नहीं करे। आपातकाल आने पर भी मेरे धर्म के इन दस अंगों का पालन करता रहे।
धृति यथा संतोष लाभ, क्षमा यम नियम द्वारा मन को वश में करना, किसी की वस्तु को नहीं चुराना, मन से पर स्त्रियों या पर पुरुषों से बचना, यानी मन की शुद्धि और शारीरिक शुद्धि, इंद्रियों के वश में ना रहना, बुद्धि की पवित्रता यानी मन में बुरे विचार ना आने देना, शस्त्र विद्या का स्वाध्याय यानी पाठ पूजा, कथा श्रवण या व्रत रखना और तदनुसार दान पुण्य करना, सत्य बोलना, सत्यता का ही व्यवहार करना, क्रोध ना करना, ये दस धर्म के लक्षण हैं। और मेरी इस कथा को नियम से सदा सुनते रहें या पढ़ते रहें और यथाशक्ति दान पुण्य तथा परोपकार करते रहें। जब साल भर बाद फिर मकर संक्रांति आवे तब उद्यापन करते। सोने की या असमर्थ हो तो चांदी की मूर्ति बनवावें। विद्वान ब्राह्मण के द्वारा पूजन हवन आदि करे। मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा कर पंचामृत से स्नान करा, षोडश उपचार से उसकी पूजा करे। मेरे साथ में चित्रगुप्त जी की भी पूजा करें और सफेद काले तिलों के लड्डू का भोग लगाएं। हमारी पूर्ण तुष्टि के लिए ब्राह्मणों को भी जिमावें और बांस की छाबड़ी में सवा पांच से धान्य ज्वार जो मुक्ता तुल्य मानी जाती है भर कर गुरु या ब्राह्मण को भेंट करे। स्वर्ग में चढ़ने के लिए सोने या चांदी की निश्रणी अर्थात पौड़ी भी दान देवे। सुंदर बनी शैया भी दान दे जिस पर मुलायम गद्दा, तकिया और रजाई हो। इसके सिवाय कंबल, पादुकाएं, बांस की लकड़ी, लोटा, डोर, पांचों कपड़े, पांच वस्त्र भी दान देने चाहिए। गोदान की समर्थ्य हो तो श्वेत या लाल गाय मेरे लिए और काली गाय चित्रगुप्त जी के लिए दान देवें। ये दान की वस्तु सर्व साधारण के लिए है, धनवान व्यक्ति भी दे तो बहुत अच्छी बात है। गुणवती ने भगवान से यह प्रार्थना की, हे प्रभो, यदि ऐसी बात है तो मुझे यमदूतों से छुड़ाकर फिर संसार में भेजिए, जिससे मैं आपकी कथा का प्रचार कर सकूं। जो ही उसकी प्रार्थना पर भगवान धर्मराज जी ने स्वीकृति दी, उसी समय उसके मृत शरीर में पुनः प्राणों का संचार हो गया और उसके पुत्र आदि कहने लगे, बड़ी प्रसन्नता है कि हमारी माता जी मर कर भी जिंदा हो गई। इसके अनंतर गुणवती ने अपने पति पुत्र आदि को सब बातें कही जो धर्मराज ने मनुष्य के कल्याण के लिए कही थी और खुद ने भी यह व्रत शुरू कर दिया। मकर संक्रांति से ही उसने प्रतिदिन धर्मराज जी की पूजा और कथा आरंभ कर दी।
और स्वर्ग में जाने के लिए दान पुण्य आदि कर्म भी आरंभ किए। इस प्रकार वह गुणवती साल भर में धर्म कथा सुनकर तथा धर्म के दस अंगों का पालन कर मृत्यु के बाद जब स्वर्ग में पहुंची तो देवताओं ने उसका आदर किया और सदा स्वर्गीय भोगों को भोगती रही। जिस घर में स्त्री या पुरुष इस धर्म राजव्रत कथा को श्रद्धा से प्रतिदिन पढ़ते हैं, वे दुखों से मुक्त हो जाते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।